आज की इस video में डिस्कस करने वाले हैं washingsoda के बारे में, जो कि एसिड बेस्ड साल्ट के अंतर्गत ये आता है टॉपिक। कुछ अलग-अलग प्रकार के साल्ट के बारे में हम डिस्कस किए ही थे, लेकिन यहाँ पर washingsoda जो है इसका हम लोगों को क्या करना है, प्रिपरेशन मेथड जानना है, यानी लैब मेथड जानना है, और इसके इंडस्ट्रियल मेथड के बारे में कुछ थोड़ा बहुत बात करी, क्योंकि अब ये सिलेबस में है नहीं इंडस्ट्रियल मेथड, अभी केवल और केवल लैब मेथड है, प्रयोगशाला विधि है। इस प्रयोगशाला विधि में हम लोग यही जानेंगे किस प्रकार से लैब में washingsoda या धावन सोडा तैयार किया जाता है। ठीक है, अगर इसके इंट्रो की बात करें, प्रीवियस नॉलेज के अंतर्गत हम ये जानते हैं कि बहुत पहले के समय में जब हमारे वहाँ डिटर्जेंट पाउडर वगैरह नहीं हुआ करता था तो किस प्रकार से कपड़े की सफाई की जाती थी। तो गांव इलाके में एक मिट्टी पाई जाती है जिसे रेहार बोला जाता है या रेह बोला जाता है। उस मिट्टी की ऊपरी परत को बोला जाता है ये रेहार, या फिर क्या बोला जाता है, रेह की मिट्टी बोलते हैं, या उसी का दूसरा नाम क्या है, सज्जी नाम होता है। ठीक है, उनका इस्तेमाल पुराने समय में लोग क्या करते थे, कपड़ा धुलने के काम में लाते थे। ठीक है, क्योंकि उस मिट्टी में ये सोडियम कार्बोनेट पाया जाता है या फिर washingsoda पाया जाता है। केमिकल नाम इसी का यही है, सोडियम कार्बोनेट। और अगर क्रिस्टल के फॉर्म में कहेंगे तो सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट के नाम से जानते हैं। ठीक है, इसके सभी पॉइंट्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो अभी बात हम कर रहे थे washingsoda की। तो washingsoda नाम से पता चल जा रहा है क्या है, ये धोने के काम में लाए जाने वाला सोडा होता है, जिसको हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, कपड़े को धुलने में इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, चलिए अगर इन सारी बातों को हमने क्लियर कर लिया है तो बनाने की विधि की बात कर लें, किस प्रकार से washingsoda लैब में बनाया जाता है। ठीक है, अभी हम ये नाम जानते होंगे कास्टिक सोडा, जिसे क्या कहते हैं, दूसरा नाम इसका क्या है, वॉशिंग सॉरी कास्टिक सोडा का दूसरा नाम क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH। ठीक है, ये क्या है, एक प्रकार का स्ट्रॉन्ग बेस है। इस स्ट्रॉन्ग बेस की सहायता से और कार्बन डाइऑक्साइड गैस की सहायता से हम क्या बनाने वाले हैं, सोडियम कार्बोनेट बनाने वाले हैं। हमारे पास दो चीज़ें होनी चाहिए, क्या क्या, आपका NaOH, दूसरा क्या होना चाहिए, CO2। ठीक, NaOH और CO2 को लेते हैं, जैसे कि हमने बात किया अभी किस चीज़ का, washingsoda का लैब मेथड किस तरीके से प्रयोग में लाया जाता है। तो हमारे पास क्या है, NaOH है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये कैसा होना चाहिए, NaOH strong, बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट वाला होना चाहिए, गाढ़ा वाला होना चाहिए। ये सांद्र विलयन होता है NaOH का, डाइल्यूट वाला नहीं चाहिए। ठीक है, इसको गाढ़ा बना लेंगे तभी इस्तेमाल करेंगे। NaOH वाले सोल्यूशन में ये द्रव के फॉर्म में होगा, लिक्विड के फॉर्म में होगा। ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का जलीय विलयन, लेकिन वो भी कैसा, गाढ़ा होगा। ठीक है, उसी में हम क्या करते हैं, CO2 gas को प्रवाहित करते हैं। जैसे एक बीकर है, उस बीकर में नीचे से रास्ता हो और उस रास्ते से क्या करेंगे हम लोग, अभी फिलहाल यहाँ पे हमने बात कर लिया, एक बर्तन है अपने पास, इस बर्तन में हमने क्या कर लिया है, एक बिल्कुल इतना मात्रा में NaOH को इसमें फिल कर दिया, NaOH सांद्र विलयन ले लिया। और यहाँ पे एक इस तरीके से रास्ता हो पाइप का, जिस रास्ते से हम क्या करते हैं, CO2 gas को प्रवाहित करते हैं। ये क्या है, गैस है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस को अगर भेजेंगे तो ये बबल्स के फॉर्म में ऊपर क्या होगा, निकलता जाएगा। लेकिन इसी के साथ साथ एक रिएक्शन यहाँ हो जाता है, वो रिएक्शन यहाँ पे हम जा रहे हैं लिखने NaOH और CO2 जब आपस में रिएक्ट करेगा तो यहाँ पे Na2CO3 plus H2O बनाता है। ध्यान दीजिएगा, NaOH हो गया, CO2 हो गया, NaOH के विलयन में हमने क्या किया है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को प्रवाहित किया, जिससे कि इसी सोल्यूशन में, इसी लिक्विड में ही Na2CO3 और क्या बन गया, जल बन गया। पानी में सोडियम कार्बोनेट क्या है, घुला हुआ है। अभी इसको बैलेंस नहीं किया हमने, चलिए बैलेंस भी कर दिया। टू से अगर मल्टीप्लाई कर दें तो दो बार Na था तो दो बार Na हो जाता है, दो बार हाई ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन यहाँ से, तीन एक चार ऑक्सीजन, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, यानी ये क्या है, बैलेंस है। तो ये क्या है, सोडियम कार्बोनेट हो गया आपका, जिसे हम लोग क्या कह रहे थे अभी, washingsoda या फिर धावन सोडा। ये धावन सोडा या washingsoda कहाँ है, जल में है, पानी में है, तो अभी घुला हुआ है। अगर इसको वहाँ से निकालना है तो आप क्या करोगे, यहीं पर बर्नर लगा के इसको क्या करोगे, गर्म करोगे, जिससे कि पानी की मात्रा क्या होगी, यहाँ से उड़ जाएगा। और उड़ने के साथ साथ यहाँ क्या बचेगा, NaOH का क्रिस्टल होगा, सॉरी Na2CO3 का क्रिस्टल होगा, Na2CO3 dot ten H two O, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट डेका, टेन मतलब क्या है यहाँ पर, डेका एच टू ओ को क्या कहते हैं, हाइड्रेट कहते हैं। तो सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट हमारा प्राप्त होता है, जो washingsoda का क्या है, क्रिस्टल है, ठीक है। क्रिस्टल कहने का मतलब जिस तरीके से आप नमक को देखते हो छोटे मोटे टुकड़े को, वो क्या है, नमक का क्रिस्टल है। ठीक उसी तरीके से सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट का भी क्या प्राप्त होगा, यहाँ पर क्रिस्टल प्राप्त होगा, ठीक है। तो पानी तो उड़ जाएगा, क्रिस्टल बचा रह जाएगा किस चीज़ का, सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट का। एक नाम आप और जान रहे थे अभी, N A two C O three, N A two C O three, और एक होता है N A two C O three dot H two O. ये क्या है, सोडियम कार्बोनेट मोनोहाइड्रेट, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट, ये निर्जल सोडियम कार्बोनेट है। इससे क्या हो गया, निर्जल कहने का मतलब इसमें से जल को निकाल दिया गया। कैसे निकाल दिया गया होगा, जब इस क्रिस्टल को गर्म किया जाता है तो इस क्रिस्टल से ये डेकाहाइड्रेट वाला पार्ट क्या होगा, उड़ जाता है, रिमूव कर जाता है, तो बचता है केवल और केवल N A two C O three. और ये तो आप जानते हैं इस तरीके से अलग किया गया है कि एक एच टू ओ पार्ट इसमें क्या हो गया, बच गया, इसलिए इसका क्या नाम रखा गया, सोडियम कार्बोनेट मोनो, एक ही बार है तो मोनोहाइड्रेट कहेंगे, ठीक है। तो सोडियम कार्बोनेट washingsoda को हम लोग तीन नामों से जान रहे हैं यहाँ पर। ये तो लैब मेथड हो गया, हमने बताया कि NaOH में, यानी सांद्र NaOH के विलयन में जब CO2 gas को प्रवाहित करते हैं तो सोडियम कार्बोनेट और जल प्राप्त होता है। इस विलयन को पुनः गर्म करते हैं जिससे कि जल की मात्रा क्या हो, अधिक मात्रा वाली उड़ जाए, जो उस क्रिस्टल में H2O के फॉर्म में जुड़ सकता है वो जुड़ा हुआ मिले। तो इस प्रकार ये सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट का क्या प्राप्त हो जाता है, क्रिस्टल प्राप्त हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अन्य मेथड इसके बनाने की क्या हो सकती है। एक और यौगिक का नाम जानते होंगे आप, क्या चीज़ का, सोडियम बाइकार्बोनेट का NaHCO3। ठीक है, क्या है ये, सोडियम बाइकार्बोनेट, या इसी को कहते हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। इसका दो नाम है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट। इसको आप क्या कर दीजिए, सीधे सीधे हीट कर दीजिए, गर्म कर दीजिए। गर्म करने से यहाँ पे बनेगा Na2CO3, sodium carbonate बनेगा, CO2 gas बनेगा, उसी के साथ साथ यहाँ पर H2O भी रिलीज होगा। इसको बैलेंस करने के लिए हमको क्या करना है, 2 से मल्टीप्लाई, क्योंकि यहाँ पे सोडियम कितनी बार है, दो बार है, तो 2 से मल्टीप्लाई कर लिए हम तो दो बार कार्बन हो गया। देखिए एक कार्बन यहाँ, एक कार्बन यहाँ, बैलेंस हो गया। तीन दो पाँच एक छः ऑक्सीजन है, थ्री टू या सिक्स होता ही है। ठीक है, तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को अगर हम क्या करते हैं, गर्म कर दें, गर्म करने का सिंबल है ट्रायंगल। ठीक है, इसको गर्म करते हैं तो गर्म करने से क्या क्या बन गया, ये देखिए गैसियस स्टेट में है, ये भी गैसियस स्टेट में है, ऊपर की तरफ एरो लगता है तो गैस बन के समझ लीजिए उड़ गया। बचा कौन, N A two C O three, जो सॉलिड फॉर्म में बचा रह जाएगा। तो ये सेकेंड मेथड है सोडियम बाइकार्बोनेट से क्या चीज प्राप्त करना, सोडियम कार्बोनेट प्राप्त करना। ये तो बात हो गई सोडियम कार्बोनेट के प्रिपरेशन की लैब में, यानी प्रयोगशाला में किस प्रकार आप सोडियम कार्बोनेट को बनाएंगे। ठीक है, इसी के बाद हम सोडियम कार्बोनेट के कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज, फिजिकल प्रॉपर्टीज के भी बारे में बात करेंगे, ये तो हम नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं। और इसी का एक और टॉपिक है जो क्या होता है इंडस्ट्रियल मेथड। आप अगर कमेंट करके पूछें किस प्रकार है तो बिल्कुल ये बताया जाए, क्योंकि ये सिलेबस में अब नहीं है। आगे अब नॉलेज के दृष्टिकोण से थोड़ा पढ़ना आवश्यक हो जाता है, क्योंकि ये ट्वेल्थ लेवल पे कहीं ना कहीं इलेवेंथ लेवल पे आपको पढ़ने को मिलेगा, ये टेंथ में ये पोर्शन में नहीं है अभी के लिए। ठीक, बाय बाय।